इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Sporidex AF 750 Tablet ER एक एंटीबायोटिक दवा है जो आपके शरीर में संक्रमण पैदा करने वाले जीवाणुओं को मारकर काम करती है। यह गले, कान, मूत्रपथ, त्वचा और कोमल ऊतकों के जीवाणु संक्रमण के लिए प्रभावी है। यह दवा आमतौर पर आपको कुछ दिनों के भीतर बेहतर महसूस कराती है, लेकिन आपको बेहतर महसूस होने पर भी इसे निर्धारित रूप में लेना जारी रखना चाहिए। इसे जल्दी रोकने से संक्रमण वापस आ सकता है और इलाज के लिए कठिन हो सकता है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Sporidex AF 750 Tablet ER भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Sporidex AF 750 Tablet ER एक एंटीबायोटिक है। यह जीवाणुओं को उनके जीवित रहने के लिए आवश्यक जीवाणु सुरक्षा कवच यानी कि कोशिका दीवार बनाने से रोककर उन्हें मारता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।